दोस्तों, आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग पोएम डील करने वाले हैं जो कि है the second coming, जिसको लिखा है विलियम बटलर ईट्स ने। दोस्तों, ये जो बुक है वो 1920 में पब्लिश हुआ था तथा ये एक अमेरिका की एक मैगजीन है द डायल, उसमें पब्लिश करवाया गया था। दोस्तों, अगर इस पोएम की कुछ की फैक्ट्स के बारे में बात करें तो एक रिवोल्यूशन हुआ था 1916 में जिसका नाम है ईस्टर रिबेलियन, और जस्ट उसके दो साल बाद द वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ था, यानी कि 1918 में। ये दो चीज़ विलियम बटलर ईट्स पे बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट डाला और उसके बाद उन्होंने ये पोएम लिखा the second coming. इसमें उन्होंने कुछ हिस्ट्री से कुछ चीज़ें उठाई हैं और उसके बाद कुछ फिलोसफिकल चीज़ जोड़कर ये बहुत ही बेहतरीन पोएम उन्होंने लिखी है। चलिए दोस्तों, इस पोएम को हम लोग शुरू करते हैं। Turning and turning in the widening gyre, the falcon can not hear the falconer. दोस्तों, इसमें जो कवि है वो स्वप्न की अवस्था में होता है। कविता अचानक प्रारंभ होती है, जैसे कवि कोई स्वप्न देख रहा है और उसको महसूस कर रहा है। वह अपनी स्वप्न की अवस्था में एक शंकु देखता है, यानी कि जायर को देखता है, जो कि एक परिधि पर, एक सेंटर पर लगातार घूम रहा है और वो धीरे-धीरे इतना बड़ा होते जाता है कि जो परिधि है, जो सेंटर है, वो कंट्रोल नहीं कर पाता है उसको। The falcon can not hear the falconer. और अब क्या होता है कि जो फाल्कन है, यानी कि बाज है, वो फाल्कनर को सुन नहीं रहा है। Things fall apart, the centre can not hold. और वो जो शंकु है वो टूट टूट कर हर एक जगह गिरने लगा है। सेंटर उसको अपने नियंत्रित में नहीं रख पाता। Mere anarchy is loosed upon the world, यानी कि विघटन प्रारंभ हो चुका है। विघटन का मतलब होता है डिक्लाइन। डिक्लाइन जो है वो प्रारंभ हो चुका है। The blood dimmed tide is loosed and everywhere the ceremony of innocence is drowned. दोस्तों, इसमें जो पोएट हैं वो ये बताना चाहते हैं कि जो ब्लड है वो हर एक जगह बूंद बूंद में करके गिरते जा रहा है और इनोसेंस, जो लोगों के अंदर एक इनोसेंस होती है, आत्मा की पुकार होती है, उन्होंने वो सुनना बंद कर दिया है। The best lack all conviction while the worst are full of passionate intensity. इस लाइन में पोएट ये बोलते हैं कि जो लोग हैं वो एक भौतिकी की तरफ जाने लगे हैं, यानी कि साइंस की तरफ जाने लगे हैं, और जो स्पिरिचुअलिटी होती है, जो गॉड के प्रति एक श्रद्धा होती है, लोग वो चीज़ छोड़ चुके हैं। लोग पागलों की तरह साइंस के पीछे भागते जा रहे हैं, वो पागल में एकदम पैसिनेट हो गए हैं और भगवान के बारे में उन्होंने सोचना बंद कर दिया है।
Surely some revolution is at hand, surely the second coming is at hand. ऐसा लगता है कि कोई रिवोल्यूशन होने वाला है और ज़रूर second coming होने वाला है। दोस्तों second coming का मतलब ईसा मसीह एक बार पहले जन्म ले चुके हैं, जिसमें उन्होंने इंसानियत को, मानवता को एक बार बचाया था, लेकिन इस बार उसका उल्टा होने वाला है, the second coming. और यहाँ कहकर पोएट रुकते हैं, the second coming, और ये बात कहते हुए वो डर जाते हैं। Hardly are those words out, और बड़ी मुश्किल से वो वर्ड निकलता है। कौन सा word? The second coming. When a vast image out of spirituous mundi trouble my sight. और दोस्तों वो एक ऐसी इमेज को देखते हैं जो कि बिल्कुल स्पिरिचुअस मुंडी की तरह है। स्पिरिचुअस मुंडी का मतलब होता है कि जो सर होता है वो लायन का होता है, यानी शेर का होता है, और जो सिर होता है वो इंसान का होता है। ठीक है, वो इस तरह का कोई इमेज देखते हैं, somewhere in sand of a desert, और वो कहीं डेजर्ट में बालू से निकल रहा है। A shape with lion body and the head of man, जिसका शरीर कैसा है, शेर के जैसा, और हेड जो है, सिर जो है वो आदमी का है। A gaze blank and pitiless as sun, और उसके अंदर ना तो थोड़ा दया है और वो बिल्कुल सूर्य की तरह निर्दयी है। Is moving its slow things while all about it real shadow of the indignant deserts bird, और वो धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है। उसकी छाया जो है, यानी कि परछाई जो है, इतनी विकराल है कि जो डेजर्ट के पक्षी हैं वो डर के मारे भयभीत होकर इधर उधर भाग रहे हैं। द डार्कनेस ड्रॉप अगेन, जो डार्कनेस है, जो अंधेरा है, एक बार फिर से होने वाला है। But now I know the twentieth century of a stony sleep, अंधेरा तो फिर से होने वाला है, लेकिन अब नाउ आई, आई का मतलब पोएट, लेकिन पोएट बोलता है कि अब मुझे पता है कि जो बीसवीं शताब्दी है वो एकदम पत्थर की तरह खोखली हो गई है, जो कि बिल्कुल वैक्स्ड खत्म होने वाली है। अच्छा, we are waxed to nightmare by a rocking cradle, और नाइटमेयर की तरह यानी कि बिल्कुल ही वो डरावना है। And what wrought beast its hour come round at last, और वो जो स्पिरिचुअस मुंडी है वो बिल्कुल ही एक बीस्ट की तरह, यानी कि आप बोल सकते हो बीस्ट का मतलब होता है शैतान, शैतान की तरह हो चुका है, रफ शैतान की तरफ हो चुका है, और वो धीरे धीरे बैथलम की ओर बढ़ रहा है, जहां कभी ईसा मसीह एक बार फिर से जन्म लेंगे। दोस्तों बेथलम एक बेथलम सिटी का नाम है जहां ईसा मसीह ने पहले जन्म ले चुके हैं। उन्होंने पहले ईसा मसीह का पहला जन्म बेथलम में हुआ था। और पोएट ये बोल रहे हैं कि जो वो स्पिरिचुअस मुंडी है वो धीरे धीरे करके बेथलम की ओर बढ़ रहा है, जिसका मतलब साफ है कि इस बार जीसस क्राइस्ट जो है इस बार मानवता को ख़त्म करने वाले हैं और ट्वेंटियथ सेंचुरी को यानी कि मॉडर्निज्म को, पोस्ट मॉडर्निज्म को बिल्कुल ख़त्म कर देंगे। दोस्तों पोएम तो खैर यहीं पर ख़त्म हो जाती है, लेकिन हमारे धर्म में भी, आप हिंदू में भी देखोगे तो जो कलयुग चल रहा है उसको ख़त्म करने के लिए भगवान विष्णु कलयुग का अवतार लेंगे, ऐसा हमारे धर्म में भी लिखा हुआ है। दोस्तों विलियम बटलर ईट्स जो थे वो इंडियन फिलोसफी से, यानी कि इंडिया का जो फिलोसफी है और जो इंडियन बुक है, जैसे कि इंडियन मैथोलॉजी की बुक है रामायण, महाभारत, गीता, वो इससे बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। तो अगर आप इस पोएम को एनालिसिस करो और जो हमारे हिंदू ट्रेडिशन में एक लास्ट जो चीज़ दिया हुआ है कि एक समय ऐसा आएगा जब लोग, लोग का पाप का घड़ा बिल्कुल भर जाएगा और उस वक्त विष्णु यानी कि भगवान विष्णु जन्म लेंगे कलियुग के अवतार में और पूरे के पूरे संसार को ख़त्म कर देंगे। दोस्तों आज के लिए वीडियो में बस इतना ही। आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो और वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद।